इस युग में आयुर्वेद बना है हर मनुष्य के लिए वर्दान और बेन मून फार्मा इस वर्दान को पहुचा रहे हैं हम तक जिनके पास है हेल्थ, स्किन, हैर, पर्सनल, होम और एगरी के साड़े 300 हर्बल प्रोडक्स की विशाल रेंज जिनके प्रोडक्स है सेफ, एफेक्टिव, बिना साइड इफेक्ट्स और जी एमपी सर्टिफिकेट से अप्रूव्ड, बेन मून, डिस्कावरिंग नेचर, हीलि जिन शेलिना अपडेट्स नेमित मिलवा अमारा फेस्बुक पेज अईरवेदिक लाइफस्टाइल ने लाइक करो, तेमचे ट्विटर और इंस्टाग्राम पर अईरवेदिक लाइफस्टाइल ने फॉलो करो, स्वास्ति जागरूतिनी आप महा जुंबेश मां अमारा अपना वो अईरवेदिक लाइफस्टाइल तुलसी कुर्क्यूमिन ड्रॉप्स, सपोर्ट टु अ हेल्थी लाइफ नमस्कार दर्शक मित्रो, हूँच पूजा शर्मा अईरवेदिक लाइफस्टाइल में आपनो हर्दिक स्वाग अच्छे आंगला मा रहेला तुलसी ना छोड़नी पूजा करवी के तुलसी ना क्यारा मा दीवो करवानी परंपरा तो आपने तियां रहेली छे रसोड़ामा वप्राता मसालामा धर्यक ना रसोड़ामा वप्रातो सर्वसामानी मसालों जोकोई होए तो एचे हर्दर जी हां तुलसी ना हर्दर विश्यत आपने जानिये छे परंतु वधू जाणवानों प्रयत्न करीशू सुप्रसिद आयरुवेदाचार्य वेद्य डीपी शर्मा पासे थी जेवो 15 वरष्ती आयरुवेद थाते संकड़ायला छे शर्मा जी आयरुवेदी क्लाइफसेल में आपके स्वागे थे आयरुवेद मा एवा अनेक उशदों छे जा आपड़ी रोग प्रतिकारक शम्ता मा वधारों करे छे एवा अउशदों मा सवती मुखरे जो कोईने स्थाना प्पमा आवी होई तो एचे तुल्ची आने हर्दर आजनिया चर्चा शरू करता पहला जो ये तुल्ची आने हर्दर विशे सामान्य मा हीति आपतो आखास वीडियो जीवन शेली बदलाव नी सवती मोटी असर आपनी रोग प्रतिकारक शम्ता पर थाई छे शर्दी, कफ, सामान्य माथा नो दुखावो के पेट नो दुखावो दरेक वक्ते बिन जरूरी दवाओ लईने आपने रोगने मटाडवाने बदले तेने दाबी दैये छिए जे आगल जता खुब नुकसान दाई साबित ततु होई छे आपना आंगलामा रहेलो तुल्सी नो छोड अने रसोडाना मसालामा रहेली हलदर आप बनने असंख्य अवशधिय गुणो धरावे छे अने आपनी रोग प्रतिकारक क्षमता वधारे छे भारतमा तुल्सी ना छोड नी पूजा करवामा आवे छे अने कार्तक सुद 11 ना दिवसे तुल्सी विवाहनो उत्सव उजवामा आवे छे आपने त्या तुल्सी माटे एवी धार्मिक मान्यता छे के जिमना घरे तुल्सी नो छोड होई त्या यमना दूतो आवी शक्ता न थी आ वात नो मर्म ए छे के तुल्सी नी सुगंद पने तेना गुण थी अनेक रोगो दूर थाई छे जे तुलसीनों उचेर करे छे, के तेनु सेवन करे छे, ते रोग मुक्तर रहे छे आथी आईरवेद मा तुलसीने आगवू स्थान आपवामा आव्यू छे एवीज रिते हलदर ने पन तेनामा रहेला असंख्य अवशधिय गुणोंने लिधे आईरवेद मा रोग प्रतिकारक शक्ति वधार नारू द्रव्य गणवामा आव्यू छे आपणा रोजिन दा अहार मा तो हलदर अनिवार्य छे परन्तु आ उपरांत हलदर एक कुदरती सोंदर्य प्रसाधन छे हलदर प्राक्रुतिक अंटि ओक्सिडेंट छे आने तेमा रहे लू क्यूर कि मीन नाम नू तत्व कैंसर नी सामे रक्षण आपे छे तो आवो तुलसी अने हड़दर आ बनने अमुल्य अवशदों विशे विस्त्रुत माहीती मिलव्य डॉक्टर डी पी शर्मा पासे थी दर्शक मित्रो अत्यार आपे रोग प्रतिकारक शक्ति वर्दक अवशद्यों विशेनी चर्चा करवाना चे दॉक्टर साब आप हमें ये बताईए ऐसी कौन सी अवशद्या होती है जो हमें रोगों से लड़ने में हेल्प करती है या मदद करती है ऐसा है कि हमारे शरीर में रोग प्रतिरोधक श्मता को बढ़ाने वाली जो ओशदिया है हमारे घर में ही पाई जाती है हमारे रसोई घर में बहुत से ऐसी चीज malaria है जिसके उप्योग से हम अपनी रोग प्रतिरोधक श्मता बढ़ा सकते हैं जिसमें के बादाम है, गुड है, आउला है, ये जो चुटी-चुटी चीजें हैं, ये हमारे शरीर में रोग परती रोधक शम्ता पैदा करती हैं, गुड को अगर खाने में शामिल कर लिया जाए, तो इससे अच्छी चीज और भी नहीं सकती, कारण गुड आसानी से मिल जा जाता है, चीनी का प्रियोग अगर हम ना करें, तो ये जादा बहतर होता है, आउला, प्राया हर जगा मिल जाता है, और आउले का जो प्रियोग होता है, ये हमारे शरीर के लिए बहुत ही लाबदायक होता है, इससे हमारी तुच्छा में निखा राता है, केश लंबे होते हैं के स愉सा किहले पकते नहीं हैं वगरवगर इसलिए इसमें कई शारी शक्तियां इसमें शामिल है वैसे हिए हम रसदार अगर फलों की बात करें फल हर सीजन में हर मौसम में मिलता है और उन मौस data करें तो इसे रोग परती रोधक शमता बढ़ती है अगर हम आवले के साथ साथ त्रिफला का प्रियोग करें त्रिफला जिसमें आवला, हरे और बहरा का मिश्रन होता है ये भी रोग परती रोधक शमता बढ़ाने में काफी कारगार सिद्ध होती है लहसुन है लहसुन प्राय हमारे रसोई में आसानी से मिलता है लहसुन का अगर प्रियोग हम रोजाना करें तो इससे कई तरह के जो चमतकारिक प्रभाव हमारे शरी में देखने को मिलते हैं वो बहुत ही सुन्दर होता है और बहुत ही साधारन घरों में पाये जाने वाली त तुल्सी जिसको हम पूछते हैं, यह जो तुल्सी का पौदा है, इसमें आविश्वाशनिया शक्ती होती है रूक से लड़ने की, साथ ही साथ हल्दी, जो प्रायर रसोई घर का आप राजा कह सकते हैं, क्योंकि हल्दी के बगार तो हम किसी सब्जी की कल्पना भी नहीं कर सक होते हैं तो हल्दी में विशेश्य गुन होते हैं और इसके साथ ही साथ हरी सब्जियां हर मौसम में हरी सब्जियों का बहुत ही सेवन करना लाबदायक होता है सब्जियों में टमाटर टमाटर देखने में तो ऐसे बहुत ही साधरन है बट इसमें जो रोग पती रोधक शमता है और इस तरह की जो सब्जियां होती है बंद गूबी होती है इन सबों चीजों में कुछ ऐसी रसायन होती है जिससे हमारे शरीर में रोग पती रोधक छंता बढ़ाने में बहुत ही कारगार होती है तॉक्टर साब अभी आपने तुलसी का जिक्र किया तो अब आप हमें ये तो इसका महत्व हमारे घरों में हमारे परिवार में पूजा जाता है और तुलसी का जो पौधा होता है वो आसानी से मिलने वाला एक साधारन सा पौधा है लिकिन तो यह साधारन पौधा विशेस गुनो सहित अगर हम ऐसा सोचें कि ये परती रोधक छंता को अगर बढ़ है यही सबसे बड़ा कारण है क्योंकि देर तक रात को जागना सुबा देर तक सोहे रहना देर से उठना और कई पदार्थों का खाना जैसे सब्जियों में काफी तेल का गी का प्रियोग हम करते हैं यह भी हमारी रोग परती रोधक शंता को घटाती है और ऐसे में हम जैस बढ़ सक्ती है तुल्सी का विशेज जिक्र मैंने इसलिए किया कि तुल्सी को हर उम्र के लोग प्रियोग में ला सकते हैं vocêsovas अवस्था हो या फिर वल्दता हो किसी भी अवस्था में आपिसका कर सकती है हम भी कर सकते हैं और इसमें कोई आएटीक्ट नहीं है सका कोई द प्रकार के पाई जाते हैं और इसमें जितने भी प्रकार हैं तुलसी के ये सभी और शदिये गुनों से भरपूर हैं। डॉक्टर साब हम आप से दुलसी के बारे में थोड़ा और विस्तारशी जानेंगे लेकिन समय हो चुका है एक ब्रेक लेने का दर्शक मित्रो मढ़िये विरामबाद। साइड इफेक्ट्स और GMP सर्टिफिकेट से अप्रूवड बेनमून डिस्कावरिंग नेचर हेलिंग लाइवस। बड़ी बीमारी का संकेत हो सकती है इसलिए हर छोटी से छोटी बीमारी को परास्त करने बेनमून प्रस्तुत कर रहे हैं तुलसी कुर्क्यूमिन ड्रॉप्स इसकी कुछ बूंदों का रोजाना सेवन आपको बचाए खासी, जुकाम, एसिडिटी, कब्स, वाइरल फीवर, अस्तमा और एनीमिया जैसे बीमारियों से तुलसी कुर्क्यूमिन ड्रॉप्स परिवार के हर सदस्त के लिए वर्दान है। तुलसी कुर्क्यूमिन ड्रॉप्स, सपोर्ट टु अ हेल्दी लाइफ। व्यामबाद अरुवदी कलाफ सेलम आपनो पुना स्वागत्च है। दक्री साब ब्रेक पर जाने से पहले हमने तुलसी की विशेष्ताओं के बारे में बात की। तो अब आप हमें ये बताएए तुलसी के आउशदियों प्रयोग कौन से कौन से है। हाँ, तुलसी का जो पौधा होता है या विशेष्ताओं से भरा पड़ा है। तुलसी का पौधा प्राया हर घरों में पाया जाता है। और इसकी धार्मिक आस्था के साथ साथ और शदियों गुनों का प्रयोग जो होता है। साधारंत जो हम प्रयोग में लाते हैं या बिलकुल विश्वस्चनिय लगता है। कि या साधारं सा पौधा हमारे रोग पर ती रोधक शमता को बढ़ाने के साथ साथ कई ऐसी चोटी चोटी बिमारियां हैं जिसमें अपना प्रभाव बिलकुल दिखाती है। अब हम बात करें सरदी खासी जो काम की तो ये एक साधारं होने माली ऐसी बिमारी है जो अक्सर बच्छों को हो जाया करती हैं अक्सर हमें हो जाया करती हैं और ऐसे में हम परिशान हो जाते हैं। और इसका निदान हमारे घर पे ही होता है, हमारे आंगर में होता है, आप तुलसी का पौधा जो आपके घर में है, उसे आठ दस तुलसी के पत्ते आप लें और उसका काड़ा बना लें, जैसे आप चाय बनाती है, वैसे चाय आप बना लें, और इस चाय को आप सिप करके, घ कई लोग ऐसा बताते हैं कि गले में खराश होती है और गले में हमेशा कुछ हड़ का हुआ सालगता है इसका सबसे बड़ा कारण हैं गले में ev beau OK, यह न गले का jetzt infection होता है यह तकलीफ तो देता है तो इसे गले का जो infection है वो खत्म हो जाता है इसका और भी एक विशोस अगर प्रियोग आप देखें जैसे आँखों का दुखना आँख में जलन होती है, हम टीवी देखते हैं, हम मोबाइल पे बहुत दी काम करते हैं, लैपटाप पे काम करते हैं इसे आँखों में बहुत ज्यादा प्रभाव पड़ता है, आख में लाली आ जाती है, आख से पानी गरना शुरू हो जाता है, आखों में दुखन होती है, चुबन होती है, जलन होती है ऐसे में बिल्कुल साधारन सा प्रियोग है कि तुलसी के पौधे को आप ले और इसके कुछ बूंदे आप अपने आँखों में डालने तो आपको तत्काल प्रभाव मिलेगा और यह बहुत अच्छा प्रियोग है अक्सर लोगों से अब जब कभी आप बात करें तो उनके मुझे दुरगन आता है यह बहुत एक आम अभी के लाइफ स्टाइल में यह शामिल हो गया है मुझे दुरगन आना इसके लिए बहुत ही अच्छा नुसका है कि आप तुलसी के जो पौधे होते हैं उसका पताब लें और उसे चबा चबा कर उसका अर्क जो है उसे आप निगलें साथी साथ अगर किसी को पाईरिया की शिकायत है दांतों में दर्द होता है दांत हिलता है या मसूडे में दर्द रहता है कभी-कभी खून, मवाद आता है तो ऐसे में बिलकुल एक प्राकिर्टिक चिकित सा, जो तुलसी का पौदा हमारे घर में है, आप तुलसी के पत्वों को लें, जो पत्ते सूख जाते हैं, उनको ले करके आप पौडर बना लें, साथ ही साथ सरसो का तेल, आप इसे मिक्स करके, अगर मसूरे पे मालिस करें, तो इस माले से मसूडे मजबूत होंगे, दान्त मजबूत होंगे, दातों में चमक आएगी, और मूसे दुरगन जो मैंने पहले बही बताया, वो भी बिलकुल खत्म हो जाएगी. और इसके साथ ही साथ, अगर तुचा की बात करें, हम स्कीन की बात करें, तो स्कीन पर भी तुलसी के पौधे का बहुत अच्छा प्रियोग है. अगर कहीं दाद हो गया हो, खुजली की शिकायत हो, तो ऐसे में भी आप तुलसी के पत्तियों का प्रियोग कर सकते हैं. कई बार कभी मच्छर या कभी मखी काट लें, तो हम परिशान हो जाते हैं, और दवा की खोज में लग जाते हैं, ऐसे में कभी घपरानी की जूरत नहीं है, अगर आपके घर में तुलसी का पौधा है, तो आप तुलसी के चंद पत्तों को आप तोड़ें, और तोड़ने क तुल्ड खत्म हो जाते हैं, और इतना ही नहीं, अगर क्रानीक अगर किसी को, अगर स्कीन डिजीज है, तो एक्स्टरनली बाहरी परियोग वो तुलसी के पत्तों के साथ, साथ ही साथ उसमें थोड़ा सा कपौर मिला लें, और इसको अगर मिला करके आप एक्स्टरनली काफर के नाम से सर में चक्कर आना शुरू हो जाता है इसके लिए बहुत ही साधरन सा और बहुत ही सरल सा उपाय है अक्सर घर में शहद होता है मधू होती है तुलसी के रस को आप मधू के साथ मिला कर और इसे चाड़ जाएं यात्रा के पहले तो आप देखेंगे सर का जो च पत्तों का रस लेकर अगर आप इसे चाट लें तो ये शिकायद भी खत्म हो जाती है देखा ये गया है कि दिल का धड़कना ये एक बहुत आम आज की समय में बात हो गई है ग्रट पेशर का हाई हो जाना लो हो जाना जिसके वज़े से दिल की धरकन बढ़ जाती है और अक सेवन करें तो दिल का धड़कना भी बहुत हद तक कम हो जाता है और ये देरे देरे बिलकुल ठीक हो जाता है रोग परती रोधक्षमता की बात अगर हम करें जैसा कि शुरू में हमने बात की कि रोग परती रोधक्षमता अगर लागातार सेवन हम करें तुलसी के पौद् नहीं अधीक होती है कि अगर वर्षों तक अगर आप इसका प्रियों करें तो आप बीमार नहीं पड़ सकते हैं इसे स्वतही शरीड लाइक हो जाता है वो तमाम बेरिमार्यों से लड़ने की उसमें छंपता पैदा हो जाती है और इसके साथ तो हिसाएत अगर हम سवसंतंतर की बात करें। रेस्पिरिट्रियर्टी सिस्टम की बात करें। तो आज ये दुशत वाईउ में, जो हम सांस ले रहे हैं। आज से एर कम्प्लीट्ली पॉलिटिद है।। और ऐसे में सुसंतंत्र की बिमारियां बहुत सारी हो रहे हैं, जिसमें दम्मे की शिकायत एक बहुत common बात हो गई है। ब्रॉंकाइटिस की बात अगर हम करें सुसंतंत्र से जुड़ी भी ये दो ऐसी बिमारियां हैं जो अक्सर हमारे बच्चों में भी पाई जाती है हमारा बच्चा इन छुटी-छुटी बिमारियों से काफी ग्रसित हो रहा है दमी की शिकायत आज बहुत कामन है ऐसे में तुलसी बहुत ही कारगार है तुलसी के साथ आप शहद का प्रियो करें और इसे रोजाना इस्तमाल करें तो रिस्परिटी सिस्टम से जुड़ी भी तकलीफ जो है दमी की शिकायत हो रिस्परिटी सिस्टम से ब्रांकाइटी सो आस्मा हो यह तमाम चीजें ठीक होती है और इंपॉर्टन मैं बात बता दूँ कि आज जो कारिय शैली है लोगों का वो है बैट के काम करने का और इससे एक बिमारी और भी बढ़ रही है वो है बावसिर की बिमारी जिसमें यह खूनाना मलके साथ खूनाना होता है यह बावसिर की जो बिमारी है इसमें भी तुलसी बहुत ही कारकार है इसमें भी तुलसी का प्रियोग अगर आप करें तो बावसिर जैसी बिमारी भी ठीक होती है तो यह तो कुछ ऐसे नुसके मैं बताया जो प्रह प्रियोग में आती है और इसका बिलकुल जो चमतकारी रूप है वो देखने को मलता है दॉक्टर साब हर चोटी से चोटी बिमारी को परास्त करने बेन मून प्रस्तुत कर रहे है तुलसी कुर्क्यूमिन ड्रॉप्स इसकी कुछ भूंदों का रोजाना सेवन आपको बचाए खासी, जुकाम, एसिडिटी, कब्स, वाइरल फीवर, अस्तमा और एनीमिया जैसी बिमारियों से त तुलसी कुर्क्यूमिन ड्रॉप्स, सपोर्ट टु अ हेल्थी लाइफ तो आपके बारें बताया, लेकिन पहले आपने हल्थी का भी शिक्र किया था तो आपपबाबामने ये बताये कि हल्थी का ओशद ये महत्वह क्या है? बिलकुल पुजा जी मैंने जिक्र किया था कि हल्दी हल्दी रसोई घर में पाए जाने वाला एक ऐसा चीज जिसके बगार हम रसोई बनानी की कलपना तो करी नहीं सकते अक्सर हम जब अच्छी लजीज सबजी की बात करें या किसी भी इलजीज वेंजन की बात हम करते हैं तो महां हल्दी का जिक्र जरूर आता है उसी तरह से हल्दी जो है वो हमारे वास्तविक जीवन में भी बहुत ही एक विशेस्ता लिए हुए है क्योंकि इसमें रोग परती रोधग जो च्छमता है वो बहुत अधीक है इसलिए इसका और शदिय महत्व जो है ये बहुत है या एक एंटी फंगल, एंटी बैक्टेरियल, एंटी माइक्रोबियल, एंटी सेप्टी इतने सारे गुन इसमें विदमान है अता ये जो है अमारे स्वास्त के लिए बहुत ही लाब दायक है हल्दी का प्रियोग अगर हम कहें तो इसके कई सारे ऐसे चोटे चोटे नुस्खें हैं जिसको कि आप आजमा कर इसका लाब उठा सकते हैं हम सब दर्शक प्रियोग जितने भी हैं इसका लाब उठा सकते हैं तो इस तरह से अगर हम हल्दी की बात करें तो इसके जो औशदिया गुन है वो भी बहुत अधीक है जैसे कि मैंने बताया कि यह एक एंटी आक्सिडेंट का भी काम करता है जो हमारे शरीर में फ्री रेडिकल्स बनते हैं जो टॉक्सीन्स होते हैं जिसके वज़े से एक साधरन सी टॉक्सीन की बात मैं करूँ जैसे यूरीक एसीड अगर यूरीक एसीड का जमाव हमारे शरीर में अगर हो जाए तो जोडों का दर्शुरू हो जाता है जिसे गठियाबाद का नाम हम देते हैं यह जो गठियाबाद है इसका साधारन सा उपाए हमारे किचन में हमारे रसुई घर पे विद्मान है आप इसमें हल्दी का प्रियोग करें हल्दी का जो इस्तमाल है थोड़ी सी बढ़ा दें हल्दी को गरम दूद के साथ अगर लेते हैं तो ये हमारे शरीर में जो free radicals हैं जो toxines हैं इसको ये बिल्कुल drain out कर देता है और इस तरह से हमें जोडों के दर्द से मुक्ति मिल जाती है इसके साथ ही साथ यह सौंधर्य प्रसादन में भी बहुत ही अच्छा इसका प्रियोग होता है कच्छे हल्दी को अगर दूद में मिला करके और इसका पेस्ट बना लिया जाए और इसको चहरे पे लगाए जाए तो दाग, धबो, कील, मुहासे, आखोंगों की नीचे जो जाईयां वगर होती है ये बिलकुल दिरे धे खत्म हो जाती है चहरे में बिलकुल चहरे में चमक आ जाती है और इस तरह से हल्दी का जो प्रियोग है इसके और भी कई सारे प्रियोग है मैं आपको बताऊँ डाइजिस्टिव सिस्टम पाचन तंतर पर भी इसका बहुत अच्छा प्रभाव है साधारंतिया हम अपनी सबजे में इसका प्रियोग करते हैं और यही कारण है कि डाइजिस्टिव सिस्टम जो है हमारा अक्टिव हो जाता है और पाचन तंतर पे खाने की पाचन क्रिया जो है उसको यह बढ़ा देता है अगर स्कीन डिजीज की बात हम करें तो यह एंटीफंगल है अगर फंगस इन्फेक्शन अगर है जैसे के उंगलियों के बीच में हेर में या फिर कई बार जोडों में जो जहां स्कीन जोडती है वहाँ पे फंगस इन्फेक्शन हो जाता है वहाँ अगर इसका external प्रियोग करें, बाहरी प्रियोग करें, तो इसमें भी ये लाब पहुचाता है हम प्राया देखते हैं कि आज की इस जीवन शैली में cancer, कॉलिस्टॉल का बढ़ जाना, diabetes का होना, ये आम बिमारियों का शकल ले लिया है ऐसे में अगर कॉलिस्टॉल अगर किसी का बढ़ रहा हो, तो वो हल्दी का प्रियोग अगर नियमित करना शुरू कर दें, तो कॉलिस्टॉल को भी कंट्रोल किया जा सकता है बात अगर हम cancer की करें, तो cancer के जो cell होते हैं, वो काफी तेजी से बढ़ते हैं और यह anti-cancerous गुन होते हैं, इसमें गुर्कुमिन इसको कहा जाता है, anti-cancerous गुन होते हैं जिसके वज़े से जो cell damage हो रहा हैं, उनको भी रोका जा सकता है यह anti-cancerous भी प्रियोग में आता है, और अगर हम बात करें, fat को reduce करने की, आज के समय में मुटापा भी काफी तेजी से आ रहा है, fat accumulate हो रहा है, fat भी एक तरह का toxin है, इसे भी हम control कर सकते हैं, हल्दी के द्वारा हल्दी का अगर नियमीत प्रियोग अगर हम करें, गरम दूद के साथ, रोजान अगर हल्दी हम डाल कर पीते हैं, तो इससे हमारे शरीर में रोग पटी रोधर छमता बढ़ जाती है, और हम रोग मुक्त होते हैं, और रोग से बच सकते हैं ये तो कुछ ऐसे नुस्खे थे, जिसे आप दहनिक जीवन में प्रियोग में ला सकते हैं, लेकिन जब कभी भी आप इसका प्रियोग करें, या जिर नमस्था में, अगर आप हैं, तो ऐसे में चिकत्सिये, जो सला है, परामर्ष है, वो आप जरूर लें वेदे राज, तुलसी और हल्डी की इतनी अमूलिय बाते हमारे साथ शेर करने के लिए आपका धन्यवाद, दर्शक मित्रों जोईए, आज नुँ आउशद प्राचीन काल थी, दूद ए मनुष्यनू प्रिय पीनू रहिँ छे, दूद ने शास्त्रों ए प्रुत्विलोक नू अम्रुत कहिँ छे, बधा प्रकार ना दूद मा, मातानू दूद, एटले के धावन, सर्वोत्तम गणाई छे, अने माना दूद बाद, गाईनू दूद गाईनू दूद शरीर नी रोग प्रतिकारक शक्ती वधारे छे, अन्य दूद करता गाईना दूदनी विशेश्ता ए छे, कि तेमा A2 प्रोटीन होई छे, जे बिजा कोई दूद मा होतु नथी, A2 प्रकार नूद प्रोटीन आरोग्य माटे सर्वोत्तम छे, भारतनी पश पर संशोधन करती हर्याणाना करनाल नी संस्ता National Bureau of Animal Genetic Resources से तमाम गायो ना दूदनो अभ्यास कर्यो अने प्रमानित कर्यो के भारतिय वंशनी गायो ना दूद मा A2 प्रोटीन होई छे, भारतिय वंशनी गायो जेवी के गीर गाय, कांकरेजी गाय, राजस्तान नी राठी वगेरे गायो ना दूद मा A2 प्रोटीन होई छे, अने आवू दूद खोराकमा लेवामा आवे, तो शरीर मा डायाबिटीस, हाई बलड प्रेशर, रदे रोग जीवी जिवन शेली विकारनी बिमार्यो थवानी संभावना ओची थै जाय छे, गाय ना दूद ना किटलाक अवशधिय प्रयोगो, गाय ना गरम दूद मा गाय नू गी अने साकर मेलवी पिवाती शरीर पुष्ट थाय छे, बल वदे छे अने विर्य ब्रुद्धी थाय छे, गाय नू हुफालू दूद पिवाती परिश्रम करिने लागेलो थाक उतरी जाय छे, महनतू मानसो माटे गाय नू दूद परम अवशध छे, कोई पन रोग ना उपचार माटे गाय ना दूद नो प्रयोग करता पहला, निश्नांत वैद्यनी सलाह लेवी हिता वह छे दर्शक मित्रो, आपणी आसपासेवी अनेक आउशधियो रहेली छे, जिन्नो आपणे नित्या आहारमा पण उपयोग करिये छे, परंदु तिना गुंदोश विशे जानता नती होता, तेवी तमाम जानकारी आपणा सुदी पहुचाडवानों में प्रयत्न करीशु, आ स झाल